दोस्तों मेरे पार एक लैप्टॉप आया है यह HP के G4 लैप्टॉप है इस लैप्टॉप करता है प्रॉब्लम यह आ रही है कि यह USB को नहीं रिट कर रहा है जैसे हमने माई कम्पूटर खोला हमने इतरे पेंड्राइब को लगाया प्री लेटिक याजय कर अब्राइब वरह रहा यह आव्य दारा इवरी कारा टेक्शल्चलस खेंगे यह आप अप्ल जाता है अब यह पन्राइब को अफन बनगया गया लेकिन ज़्सी पेंड्राइब को जब दूसरे वरा डा लाय लगाता हूँ ख Woo piano तो यह नहीं ले रहा है इसमें प्रॉब्लम यह है कि कभी रीट करता है कभी नहीं रीट करता है यह वाला स्लोट जादा प्रॉब्लम करता है कभी रीट करता है कभी रीट करता है लेकिन जब इसमें लगाते हैं तो इसमें हमारा प्रॉपली एक बार में रीड हो जाता है तो ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो हमको क्या करना होता है स्लोट को रिपेर करना होता है स्लोट को रिपेर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा इसके slot जो होते हैं लूज हो जाते हैं या damage हो जाते हैं खराब हो जाते हैं तो उनको हम repair करते हैं कैसे repair करेंगे आज हम आपको वीडियो के माध्यम से आपको दिखाने वाले हैं कि कैसे USB slot को repair करेंगे सबसे पहले इसको बंद करेंगे बंद करने के बाद को क्या करेंगे, सट डाउन करेंगे हम आपको बताते हैं कि हमारे पाद जैसे HP G4 Laptop बता है इस Laptop को open कैसे करते हैं, close कैसे करते हैं, इसका assembling, dissembling कैसे करते हैं, खोलते कैसे, बांदते कैसे हैं तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे, कैसे हम Laptop को repair करते हैं, या Laptop को repair करने के technique क्या होता, तरीका क्या होता है सबसे पहले बात करेंगे, यह आपका जो लगा होता है, इसे हम लोग हार्डिक्स बोलते हैं, यह पता होता है, इसको आप आसानी से रिमूब कर लेंगे, उसके बाद फिर आपके यह रैम लगी होती है, रैम को भी आसानी से आप अटा लेंगे, उसके बाद फिर आपके यह वाई-फाई का कार्ड लगा हुआ तो वाई-फाई का कार्ड को अलग कर लेंगे, फिर उसके बाद आप क्या करेंगे इसको पूरा खोलेंगे सबसे पहले इसके जितने भी सारे स्कुरू हैं सारे स्कुरू को उपन करेंगे जब सारे स्कुरू एक एक करके सारे स्कुरू उपन हो जाएंगे कर देंगे सारे स्कुरू एक बाई, वन बाई, वन बाई करके आप स्कुरू को ओपन कर देंगे खोलते समय आपको धान दखना है इसमें ताकत का यूज नहीं करना है रेसर नहीं देना है क्योंकि नीचे हमारी LCD लगी होती है LCD ब्रेक हो जाएगी तो फिर आपका बहुत ज्यादा नुक्सान हो जाएगा तो इस बात का जरूर द्यान रखेंगे जितने भी सारे पेंच है, सारे पेंच को आप ओपन कर देंगे करके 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 इसे ओपन करने के बाद कीबोर्ड को अटाइए कीबोर्ड को अटाइने के लिए आपको यहां से अंगली लगा नहीं है अलका तब प्रेस करना है जैसे प्रेस करेंगे कीबोर्ड आपको ओपन हो जाएगा यह इसका एक कीबोर्ड है ऐसे आप ओपन करेंगे इस वीडियो के माध्यम से हम लप्टाप की सर्विस भी करने वाले हैं अगर इसके अंदर स्लो प्रोसेसिंग स्लो वीक ऐसी प्रब्लम आ जाती है तो हम लोग इसके माध्यम से खोल करके इसको साफ कर देते हैं और हमारी इसकी स्पीड अच्छी हो जाती है हमारा लप्टाप बढ़िया तरीके से काम करने लगता है यह जो पिंस होती है इनको बहुत असानी के साथ में खोलना है अब जब आप इसको खोल देंगे तो यह आपका पैनल आता है इस पैनल को असानी से आप ओपन कर लेंगे उपर का पैनल होता है इसे खोल लेंगे यह आपका LCD के उपर का पैनल खुल गया keyboard का इसमें आपका on up switch का पता दिया होता है यह touchpad दिया होता यह touch panel दिया होता यह touchpad का पूरा पता है यह पूरा keyboard का अरिया दिया हुआ है अगर कल्को टचिटे ही काम करता, तो हम लोग क्या करते हैं? पीच्छे के जो टच के रिया होता, इसको हम लोग बदल देते हैं, रपैर करते हैं अब ये हमारा मदर बोड पूरा बाह निकल कर दिया जाएगा? तो सब से पहले हम लोग क्या करेंगे? मतरबुर को बाहन निकालेंगे इसका जो पेंच लगा इसको खोलेंगे इसका जो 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 खोलेंगे इ ठीक, इसको अड़ाओ आवकर आप देखेंगे इसमें कह रहे हैं कि जैसे USB के problem है, इसको USB नहीं काम कर रहा है तो सबसे पहले आप USB के base को देखेंगे, USB का base कैसा है क्यों नहीं काम कर रहा है, इसका pin damage तो नहीं है, pin खराब तो नहीं है इसके लिए आप क्या करेंगे, इसको चक करेंगे सबसे पहली बात हम लोग क्या करेंगे, पहला हमारा primary काम रहेगा, हम इसको साब करेंगे इसकी जो pin से लगी है, इन pinों को result करेंगे, ताकि इनमें carbon आने के वज़ जैसे यह आपस में read करना छोड़ देता है और इसको लगा करके देखेंगे, यह लगा कर देखेंगे कि ऐसा था नहीं कि USB का जैट खराब होए, प्रफर तरीके से लगने ही पा रहा है इसमें प्रफर गुसरा है लेकिन इसमें प्रफर इंसर्ट नहीं हो रहा है, इसका मरलब इधर कोई ना कोई चीज फास रही है इसको के लिए आप हमें एक चम्टी चाहिए, चम्टी देना चला है प्रफर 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 नहीं हो रहा है इसमें प्रफर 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 नहीं हो रहा है इसमें काफी दिनों तक यूज नहीं करते हैं तो हमारे इसमें ढूल, मिट्टी, डेस्ट वगरे इसके अंदर चली जाती है इसमें प्रफर प्रफर नहीं हो रहा है जैसे अगर आप देखेंगे यह प्रफर प्रफर जा रहा है अंदर तक चला गया लेकिन यह अंदर तक नहीं जा प्रफर अंदर तक नहीं जाने का मतलब है कि इदर कुन्न कुछी जामारी फसर रही है कुछी जाओगया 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 यह जाओगया भी जाओगया अंदर प्रफर एंदर की जाओगया इसमेंगगया कर दो नहीं कर दो दो खब आपने दो आदे लिए कर दो करें दो कर दो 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 आदे हैं इधर जा रहा लेकिन इधर के अरिया फ़सर आए मतलब ये प्रप्रोब्लम इसमें है तो हम लोग क्या करेंगे यूस बी के जितने सारे पिन है सारी पिन को अच्छे से स्वोल्ड करतेंगे क्योंकि कि जब कई लगाते निकालते लगाते ड्राइ सोल्ड हो जाते हैं तो ड्राइ सोल्ड होने से प्रॉब्लम ही आती कि उस भी पकड़ना कनेक्ट होना कभी होगा कभी नहीं होगा ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम आनी सुरू हो जाती है तो हम लोग क्या करेंगे पहले इसकी जो भी सारी पिनों को इसे सोल्डिंग करेंगे करेंगे भाल कि अमक्या चाल करेंगे इसकी जो भी सारी पिंग है करेंगे हैं बालो किया खाता हाना से जो भी है। क्वार्ण शुक्स हम आधे कि अमलगों लैरा कि प्रफिप पर लग्र बेनात ले देल से वांशे में जिक लगर हो आप से अफारी कि अबसे लुट स्वय कर दोर है। कि उसके बाद हम लोग क्या करेंगे इसको साफ कर लेंगे क्लीनर से इसको साफ करने के बाद इसके अंदर की जो पीन होती है उसको भी साफ कर लेंगे जब इस सारी पीन अच्छे साफ हो जाएंगे तभी हमारी USB कनेक्ट होगी इस बात का आप ज्यान लखेंगे हम लोग इसको लगा के देखते हैं USB को हमारा बंदा तक परापा सब में लग रहा है हम लोग क्या करेंगे मदर बोर्ड को इसको करेंगे फिर देखेंगे कि सही से सारी चीजह चल लहीं कि नहीं चल लहीं है हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले बोर्ड को इस सिस्टम में यूनिट में लगाएंगे कि यह फैन होता है इसमें अगर बहुत डूल मेंटी डेस्ट अगर जम जाती है तो अभी प्रॉब्लम आती है कि फैन नहीं चलता है जिसका हम से सीप्यू हमारा हीड होने लगता है तो हम लोग इसको साफ कर लेंगे अब इसको क्या करेंगे हम इसको फिर से दोबारा सेंबल करेंगे बोर्ड लगने बाद सबसे पहले इसका लसीटी का बेल्ट का पत्ता लगा देंगे इससे हमारा डिस्प्लेइ जाता है यह तुमारा स्पीकर एकनेक्टर दिया हुआ है इसको आप लगा देंगे कभी खराब हो जाएंगे उनको भी चेंग किया जाता है इसको आप लगा देंगे इसको आप लोग अच्छे से टाइट कर लेंगे अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे इस पर कपैनल लगाएंगे सबसे पहले आप इसमाओना सिच का जो पता है इसको आप अच्छे से लगा देंगे क्रिटिंग करने के बाद हाएंगे झाल बोड़ी के साइड के जैते हैं साइड स्कुरू को आप एक एक करके लगा देंगे पहले आप चारो साइड के जो पॉर्णर के स्कुरू होते हैं बड़े स्कुरू होते हैं उनको पाल एच्छे से लगा देंगे उसके बाद आप हार्डिक्स लगाएंगे स्कुरू के लगाएंगे स्कुरू के लगाएंगे और फिर आप इसमें अंटीना लगा देंगे C दिट रगा दिया यह भी हमारा कीबोर्ड है इसकी बोर्दा पहले आपत्ता लगाएंगे इसकी बाला में आपत्ता लगाफंगे आपत्ता लगाएंगे कीबोर्ड है झाल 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 हम रैम लगा देंगे हम लगा चालो होगे हम लोगा चेक करेंगे हम भगा चालो होगे हम लगा गए करेंगना Juice कर कि अदरपन लगा अ हम लगाद बétais पास्पोर्ट क्या है इसका अ-t-u-l अ-t-u-l लगा दिया है देखो हमारा है चल रहा है चल रहा है तो अब इसका क्या है यह हमारे जितने भी सारी USB के slot है सारी USB के slot क्या हो गए है सही हो गए है तो दोस्तों आज की वीडियो में आज की वीडियो में आज की वीडियो में आपको बताया उस लैपटॉप के अंदर डाटा के बिल नहीं काम करते यह USB के तीनों slot बंद हो जाते हैं तो उनको आप कैसे रेपेर करेंगे उसके बारे में आज आज आपको वीडियो आपको दिया हुआ है तो वीडियो कैसे लगा तो आपको दास स्मेच में आया कोई भी प्रॉब्लाम कोई भी लिखार लाइक है तो comment में message ह हो और अगर इस तरीके से कर mobile phone अवर लेपटॉप इस तरीके से अगर आप पूर a complete training लेना चाहते है तो लिख्ण dwsoo को join कर सकते ह KP है वीडियो में बने रहने के लिए थैंक्यो दुफतो